दोस्तों आज की कहानी है भैया आप बापी की मदद करके इस गर की बेजती कर रहे हो दोस्तों कहानी सुरू करने से पहले अगर आपने हमारे सैनल को सबस्क्राइब नहीं किया हो तो कर लीजिए ताकि आपके पास पॉस सके अर नया वीडियो पूरे सार साल बाद हैमत कैनेडा से लटा था कैनेडा में एक ब्यूटी प्रोडेक्ट्स बनाने वाली कंपनी के लिए हैमत काम करता था हैमत अपने देश अपने घर लट कर काभी फुस्ता एर पोरट पर उत्रे ही हैमत की नजरे अपने परिवार वालों को खोजने लगी जल्दी ही उसे अपने माबाब बाई बाबी बड़ी बैन और खुद की तीन साल की बच्ची भी एर फोरट पर खड़े नजर आई लेकिन उसकी नजरे सोबा को खोज रही थी वो सोचने लगा ये सोबा मुझे मिढने क्यों नहीं आई और उपर से उसने हमारी सोटी सी बच्चे को भी या भेज दिया अब रिशन एर पोरर पर सबसे हसी खुशी मिला फिर उसने सोबा के बारे में पुसा दो उसकी दिली बोल पड़ी बैया वो घर पर ही है तुमारे लिए खाना तियार कर रही है वह तो आज ही तुमारे आने की खुसी में काम करने लगी है वरना मुझ कोई काम करती का है अरविसन ने अपनी बेटी को पियार से उठा लिया लेकिन उसकी बेटी उस देख कर रोने लगी लाओ मुझे दो बच्छी को वह तुम्हें काफी दिनों बाद देख रही है ना इसलिए पैसा नहीं पा रही होगी कहते हुए दिदी ने बच्छी को अपने पास ले लिया अपने परिवार से मिलकर खुश था लेकिन ये बात की सोबा उसे एयर पॉरट पर मिलने नहीं आई उसे काफी परेशान कर रही थी वह सोचने लगा क्या खाना बनाना इतना ज़ादा जरूरी था मुझे से मिलने से भी ज़ादा और वह भी तब जब में सार साल बाद वापस आया हूँ इनी ख्यानों में गरता का आदा रास्ता बीट गया उसकी बच्छी उसे देख कर रो नहीं रही तेशली अर्विन उसकी साथ खेलने लगा बाकी का आदा रास्ता भी खतम गो और सब गर पॉंस गए गाड़ी के आवास सोबा बालकनी में आकर खड़ी हो गई और अर्विन की तरफ देखने लगी अर्विन भी जैसे ही गाड़ी से उत्रा उसने पहले दरवाजे की तरफ और बाद में बालकनी की तरफ नजरे गुमाई जैसे वह सुबह को ही देखना साता हो अर्विन से नजरे मिलते ही सोबा के सेरे पर मुश्कान जलग पड़ी अर्विन भी उसे देखकर हलके से मुश्कुरा दिया सभी गर के अंदर गए सोबा सब के लिए पानी लेकर आये और सभी को पानी देने के बाद फिर से किसं में सली गई साही बनाने के लिए थोड़ी देर तक सभी परिवार वालों से बाते करने के बाद अर्विन सोभा को बुलाने लगा माने उसे बीस में टौकते हुए का देने दो उसे कीसन में थोड़ा काम कर लेने दो बाद में अपने आप आज जाएगे तुम बैटो या मेरे पास वैसे भी कहां ज़्यादा काम करती है वह अर्विन यही बात दूसरी बार सोभा के बारे में सुन रहा था अब उसने सोसा मेरे गरवाले मुझे से जूर थोड़ी बोलेंगे हर दिन नहीं ओता होगा उसको इतना कामाज थोड़ा सा है करने देते हैं मैं बाद में उससे बात कर लूँगा अर्विन अपने परिवार वालों से बासित में मगन हो गया एक गेवाद एक रिष्टेदार और पडोसी अर्विन को मिलने आते रहे और सोभा को कीशन से भार निकलने का समय ही नहीं मिला सभी के लिए साय बनाना नास्ता बनाना यहीं करते करते साम हो गई साम होते ही अकेली सोबा इस बड़े से परिवार का खाना बनाने में जूट गई दो घंटे बाद सभी परिवार वाले खाना खाने के लिए दैनिंग टेबल पर बैटे थे सीवा सोबा के अर्विन साता था कि सोबा भी उसके साथ बैटकर खाना खाये लेकिन फिर माने का अगर वह भी खाना खाने बैट जाएगी तो सब को फरोसेगा कौन सभी के खाना खाने के बाद सोबा ने आकेले खाना खाया रात को सोने के वद अर्विन वक्त अर्विन और सोबा अच्छे से मिल पाई अर्विन सोबा के हैं साथ काभी बादे करना सादा था लेकिन वह उसके सेरे पर ठकान और निद अच्छे से देख सकता है इसलिए उसने सोबा को परेशा ना करने का फैसला किया और उससे सोने दिया उसे पता ही नहीं सला जब सुबह बच्ची की रोने की आवाज आने लगे तो अर्विन उटा और सुबह को पुकारने लगा जब सुबह पास नहीं देखी तो उसने बच्ची को सुब कराया फिर से सुला दिया अर्विन बात में सोबा को देखने लगा तो सोबा उसे फिर से किसन में मिली जो सुबह सुबह ही जल्दी उठकर गड़ वालों के साई नास्ते की तियारी में लग गई थी अब अर्विन सोचने लगा मा और दीदी तो कहती थी कि सोबा ज़्यादा काम नहीं करती लेकिन जो में देख रागू वह तो कुछ और ही है अर्विन अब सब समझ गया था पर वापनी मा को ऐसा नहीं बोल सकता था कि सोबा से ज़्यादा काम ना करया कराया करोई से अब उसने खुदी सोबा की मदद करना सुरू कर दिया था अर्विन के हाथ बटाने से सोबा को थोड़ा अच्छा लगने लगा था पहले जाओ उसका सेरा ठकान से उत्रा रहता था उस पर थोड़ी समक आने लगी थी अर्विन साधी करके लाया था वह तो कोई और थी जो तोते की तरह बोलती थी और ये सोबा तो बिलकुल सूबे गुम्सू में ऐसा लगता है जैसे किसी के दवाब में हो किसी डर की वज़े से सहमी हुई हो अर्विन सोबा के उसके काम में और ज़्यादा मदद करने लगा अर्विन का ऐसा विवा अब गर वालों को खटकने लगा गर के सभी बड़ा और उसकी दीदी ने मिलके अर्विन को समझाया तुम अपनी भीवी की मदद करते हो उससे हमें कोई एंतराज नहीं है लेकिन तु लेकिन जब कोई तुम्हें बीवी के होते हुए बरतन दे दोते देखे तो वह अच्छा थोड़ी ही लगता है और सो सो आगे सलकर सोबा को तुमारे हेल्प की आदत पड़ गई तो तुमारा अपना काम में ध्यान लगाना मूस्किल हो जाएगा अर्विन हमेशा से ही अप तुमार काम मांता आया था जीस तरह से सबने अर्विन को समझाया था अर्विन भी उनकी बातों में आ गया अर्विन सोबां की मदद करने से खट्राता था कभी कबर वह बच्छी के लिए दूत गरम कर लिया करता उससे ज़्यादा कुस नहीं गर वालों ने अर्विन को व उसका परिवार भी बढ़ गया अब उसे दो बेटियों और एक बेटा था दोनों बेटिया इसकुल जाने लगी थी लेकिन बेटा अभी भी सोटा था जितना अर्विन कमाता था उतना सब के लिए काफी ना था काभी सोश विशार करने के बाद अर्विन ने ये फैसला किया कि वह सोबा के साथ सेर में जाकर रहेगा जहां पर सोबा भी काम कर पाएगी और वह गर से ही अपने ब्यूटी प्रोडेंट्स बेशना शुरू रखेगा इस तरह से वह अपने पैसों की तंगी को पूरा करेंगे परिवार वालों ने भी अर्विसन को इजाज़त देती अर्विसन शाता था कि मां भी उसके साथ रहे लेकिन मां को सेहर में आना मजूर ना था मां बढ़े भाई के साथ रहने लगी सेहर में अब सोबा नोकरी करती और अर्विन घर से ही ओनलाइन अपने प्रोडेक्ट बेस्ता कहीं साल ऐसे ही बीत गए सोबह घर का काम और बाद में बार का काम करके पहले से भी ज्यादा ठकी ठकी रहने लगी परिवार वालों की अर्विन के दिमाग में डाली बाते अभी भी उस पर असर करती थी वह यहां पर भी सोबा का हाथ ना बठाया करता अर्विन अब दिन राद अपने प्रोडेक्ट बेशने में ही मस्रूब रहता कभी कभी सोबा उससे कहती कि मुझे अच्छा नहीं मैसुस हो रहा है मुझे डॉंक्टर के पास ले सलो वहां के देता लेकिन अपने कामें इतना खो जाता कि कभी उसको डॉंक्टर के पास ले ही नहीं जाता सोबा तो बिमार थी लेकिन एक बार अर्विन बहुत ज़्यादा बिमार हो गया इतना बिमार हो गया कि उसे अस्पताल में भरती करवाना पड़ा अस्पताल में अर्वीन के पास स्रब सोबा थी और कोई नहीं इतना बिमार होने के बाद भी उसके परिवार वाले स्रब उससे मिलकर वापस अपने घर सले गए थे उसका सारा बनने के लिए उसकी तकलीब बाटने के लिए कोई भी उसके साथ नहीं था बीस्तर पर पड़े और सारी दिख तकलीब से गुजर रहे अर्विन को अपनों का ऐसा वेवार बहुत तकलीब दे रहा था फिर वो सोचता कि उसने भी तो सोबा के साथ जिन्दगी बर्याई किया है क्या वो सोबा का जीवन साथी स्रफ नाम नाम का ही नहीं ता जो साथ देने की बारी आती थी तो उसने दूसरों के बहकावे में आकर उससे किनारा कर लिया था मैं यादा कि सोबा के खुद अपने मुझ से कहने के बाद में उसकी तकलीब को वो नजर अंदाज करता आया था अर्विन को अब अपना दरद सोबा के दरद के आगे मामूली सा लगने लगा उसके दरद को ना बाढ़ कर उसने बहुत बड़ा गुना किया हो ऐसा उसे लगने लगा परस्ताव के आशू अर्विन की आँखों से बहने लगे उसने अपनी सारी गलते और गुनाओं के लि